Vande Mataram Radio Hindustan RJ Rajni लेकर आई आपके लिए रेडियो कहानी सेठ और राधा रानी। एक बार की बात है, बरसाना गाँव में एक सेठ रहता था, जो बहुत धनी था। उसके तीन पुत्र थे, परंतु उसकी कोई पुत्री नहीं थी। कुछ समय पश्चात उसकी पत्नी का देहांत हो गया। सभी पुत्रों की शादी हो गई और सभी पुत्र अपने अपने कार्य में व्यस्त रहने लगे। अपने बच्चों में अपनी पत्नी की मृत्यु के बाद सेठ के दिल की बात सुनने वाला कोई नहीं था। सेठ को शुरू से ही इस बात का बहुत दुख था कि उसकी कोई पुत्री नहीं है, लेकिन अब उसकी पत्नी की मृत्यु के बाद उसको यह दुख और सताने लगा और वह इस बात को लेकर परेशान रहने लगा कि उसकी कोई पुत्री नहीं है। एक दिन एक विद्वान पंडित उसके घर पर आए और उसे दुखी देखकर उन्होंने पूछा कि तुम्हें किस बात की परेशानी है, तुम क्यों दुखी हो? तो उसने अपना दुख का कारण पंडित को बताया कि मेरी पुत्री नहीं है, इस वजह से मुझे अपने जीवन में पुत्री का अभाव रहता है। अगर मेरी बेटी होती तो मैं उसके साथ सुख दुख बांटता। उसकी बात सुनने के बाद पंडित जी ने कहा, लो, यह भी कोई परेशानी की बात है, तुम राधा रानी को अपनी बेटी मान लो। हमारे जीवन में जिस चीज़ की कमी होती है उसको भगवान ही पूरा कर सकते हैं। परेशान होने से क्या होगा? तुम राधा रानी को अपनी बेटी मानो और उसके साथ अपने दिल की बात किया करो, देखना तुम्हें यह अभाव कभी नहीं सताएगा। सेठ को पंडित की यह बात बहुत अच्छी लगी और वह ऐसा ही करता है। सेठ राधा रानी की मूर्ति लेकर आता है और प्रतिदिन भोजन करने से पहले राधा रानी को भोग लगाता है, फिर स्वयं भोजन करता है और सोने से पहले राधा रानी के साथ खूब बातचीत करता है। ऐसे ही करते करते वह दिल से राधा रानी को अपनी बेटी मानने लगा और वह भूल ही गया कि उसकी कोई बेटी नहीं है। उसे इस बात का आभास होने लगा कि उसकी पुत्री सच में है और वह बहुत दिल से उसे अपनी पुत्री मानने लगा। जब तक वह बात ना करता, उसे भोजन ना खिलाता, उसका मन नहीं लगता था। और जब वह बात करता तो उसके मन को बहुत संतुष्टि मिलती, जैसे उसे पता नहीं क्या मिल गया हो। सेठ के घर में एक चूड़ी बेचने वाली मनहारन आती थी और वह उसकी बहुओं को चूड़ियाँ पहनाकर जाती थी। एक दिन वह चूड़ी बेचने वाली घर पर आई और उसने सेठ के बेटे की बेटों की तीनों बहुओं को चूड़ी पहनाई। जब सेठ की बहुएँ चूड़ी पहनकर चली गई तो उसके सामने एक कन्या आई और उसने कहा कि मुझे भी चूड़ी पहना दो। चूड़ी वाली ने सोचा शायद सेठ के घर पे कोई मेहमान आई है, तो उसने उसको भी चूड़ी पहना दी। उसके बाद वह चूड़ी वाली सेठ से पैसे मांगने के लिए दुकान पर पहुँची और बोली, चूड़ी के पैसे दे दो। उसने पहले से अधिक पैसे मांगे तो सेठ ने कहा, तुमने चूड़ी के दाम बढ़ा दिए हैं क्या? तो उसने कहा, नहीं, मैंने चूड़ी का दाम तो नहीं बढ़ाया, परंतु आज मैंने चार को चूड़ी पहनाकर आई हूँ।
उसने कहा, मेरे घर पर तो तीन ही बहुएँ हैं। तो उसने कहा, नहीं, मैंने तो आज चार लोगों को चूड़ी पहनाई है। सेठ ने कहा कि तुमसे कोई गलती हुई है, मेरे घर पर तो चूड़ी पहनने के लिए मेरी सिर्फ़ तीन बहुएँ ही हैं। तो उसने तीन के पैसे चूड़ी वाली को दे दिए और चूड़ी वाली भी बिना कुछ कहे पैसे लेकर अपने घर चली गई। रात को सेठ घर आया और हमेशा की तरह राधा रानी को भोग लगाकर और खूब सारी बातें करके सो गया। उसी दिन रात को सेठ के सपने में राधा रानी आई और कहने लगी, बाबा, तुमने चूड़ी वाले को मेरी चूड़ी के पैसे क्यों नहीं दिए? जब तुम मुझे अपनी बेटी मानते हो तो तुमने मेरी चूड़ी के पैसे क्यों नहीं दिए? और ऐसा कहकर एक लाडली बेटी की तरह रोने लगी। यह सब देखकर सेठ की आँखें खुल गई और वह भी रोने लगा। जब सुबह हुई तो वह सेठ चूड़ी वाली के घर गया और बहुत सारी स्वर्ण मुद्राएँ उसके पैरों में रख दी और उसने बताया कि तुम कल सच बोल रही थी, तुमने कल चार को ही चूड़ी पहनाई थी, मैंने राधा रानी को अपनी बेटी माना है। तुम बहुत भाग्यशाली हो जिसको राधा रानी के दर्शन हुए। मैं इतने दिनों से उसके दर्शन को तड़प रहा हूँ और तुमने एक बार में ही उसके दर्शन कर लिए। यह बोलकर सेठ रोने लगा और बोला कि तुम्हें चूड़ी का जो भी दाम चाहिए मुझसे मांग लो। यह सुनकर मनहारन के आँखों में आँसू आ गए और उसने मन ही मन सोचा, जब मुझे खुद राधा राधा रानी के ही दर्शन हो गए तो इससे ज़्यादा मुझे और क्या चाहिए। उसने सेठ के सामने हाथ जोड़कर कहा कि तुम्हारी वजह से ही मुझे राधा रानी के दर्शन हुए हैं, जिससे मेरा यह जीवन सफल हो गया। मुझे और कुछ नहीं चाहिए। जब हम सच्चे मन से भगवान को पुकारते हैं तो वह दौड़े चले आते हैं और हमारी पुकार ज़रूर सुनते हैं। दोस्तों, भगवान को भी अपने एक सच्चे भक्त की उतनी ही ज़रूरत होती है जितनी हमें भगवान की। बने रहें हमारे साथ Radio Hindustan पर। सबको सिखाएं पेड़ लगाएं, सबको सिखाएं जल बचाएं।